नमस्कार, आप देख रहे हैं NOOK POST डॉट कॉम और मैं हूं आपके साथ आदित्य कुमार। इस वक्त हम पहुंच गए हैं बिहार के भागलपुर से करीब 30 किलोमीटर दूर एक गांव में, जिसका नाम है बड़ी जमीन। टैलेंट एक बहुत ही खूबसूरत शब्द है, यदि इन्हें बेहतरीन मंच मिले तो ये और भी ज़्यादा खूबसूरत हो जाता है। सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक तमाम ऐसी वजहें होती है जो देश के कलाकारों के गला घोट देती है, लेकिन सरकार की उदासीनता सबसे बड़ी वजह है। आज हम आपको ऐसे शख्स से मिलवाने जा रहे हैं, यदि इनको बेहतरीन मंच मिलता तो आप इनके ऑटोग्राफ के लिए 42 डिग्री के तापमान में भी खड़े होते। इनकी तस्वीरें आप अपने दीवारों में लगाते, इनका एक झलक पाने के लिए आप अपना ब्रेकफास्ट और लंच छोड़ देते। आइए आपको इस शख्स से मिलवाते हैं। मशहूर लोकगीत गायक दिनेश मंडल जी मौजूद है। आइए आज आपको उनकी खूबसूरत आवाज से आपको रूबरू कराते हैं। दिनेश मंडल जी, एक खूबसूरत से गीत हमारे दर्शकों को सुना दीजिए।
आप लोगों के बीच मैं एक दहेज प्रथा लोकगीत गाने जा रहा हूँ।
जी।
देखो भैया कैन्हो छै, देखो भैया कैन्हो छै, दहेजो केरो खेल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल।
बहुत ही बेहतरीन,
बेटा हो छै सौरी घर में बाजै छै बधैया, बेटी हो छै सौरी घरों में कानै ओकरी मैया, बेटा हो छै सौरी घरों में बाजै छै बधैया, बेटी हो छै सौरी घरों में कानै ओकरी मैया, धक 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 छाती धड़के, धक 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 छाती धड़के, जेना दौड़े रेल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल।
क्या बात है, बहुत ही बेहतरीन, क्या बात है, बहुत ही बेहतरीन,
बेटा बाप के दुआरी पर बरतवारी के भरमार हो, बेटी माय का लागै छै जड़ैया बोखार हो, बेटा बाप के दुआरी पर बरतवारी के भरमार हो, बेटी माय का लागै छै जड़ैया बुखार हो, लड़का खोजै में बाबूजी के, लड़का खोजै में बाबूजी के जूता फाटि गेल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल।
क्या बात है, वाह वाह, बहुत ही जबरदस्त,
लेंगड़ो कानो बेटा तैयो टाका दस हजार हो, लेंगड़ो कानो बेटा तैयो टाका दस हजार हो, चांद रंग बेटी ऐसन घूमे दस दुआर हो, चांद रंग बेटी तैयो घूमे दस दुआर हो, करुआ बेटा राजा बनतै, करुआ बेटा राजा बनतै, गोरकी बेटी भेल चुड़ैल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल।
बहुत ही लाजवाब।
आजकल के लड़का लड़की फैशन में छै आगू हो, आजकल के लड़का लड़की फैशन में छै आगू हो, हरदम अपनो चेहरा निहारे देखो पर नहीं रहे काबू हो, हरदम अपनो चेहरा निहारे दिलो पर नहीं रखे काबू हो, माता पिता का ज्यादा कैला पर, माता पिता का ज्यादा कैला पर आत्महत्या करी लेल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल।
क्या बात है,
देखो भैया कहनो छै, देखो भैया कहनो छै, दहेजो के रो खेल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल, बेटा भेल लोकी लेल, बेटी भेल फेंकी देल।
क्या बात है, बहुत ही बेहतरीन। सॉफ्टवेयर एडिटिंग और ऐप की दुनिया से निकल के आप ऐसे कलाकारों से भी रूबरू हुआ कीजिए, तभी तो कला जिंदा रहेगा हमारे देश में। पता था इनके बारे में आपको क्या? मुझे तो लगता है कि आपको पता नहीं होगा, लेकिन दिनेश मंडल जी के बारे में जानना ज़रूरी है और ये आपका अधिकार भी है, क्योंकि ऐसे कलाकार आज भी हमारे समाज में हैं जिनको बेहतरीन मंच नहीं मिल पाता है। सरकार की उदासीनता भी बड़ी वजह है और कारण तो आप भी हैं, है ना? दिनेश मंडल, दिनेश मंडल जी, ये बेहतरीन गायकी कैसे बचपन से कर रहे हैं या फिर कैसे, कब से आप, आपने इसकी शुरुआत की?
ये हमारी ज़िंदगी में सबसे शुरुआत हुआ जब हम लोग सतमा वर्ग में पढ़ रहे थे, तो उसी समय से ये रेडियो को सुनकर उसमें मैंने इस लोकगीत को सीखा और जहाँ तक हुआ उसका नकल करके लिख करके अपने इस कला को अपने दिल में उतारे और इस समाज में हम बीस वर्षों से लगातार सुनाते आ रहे हैं सामाजिक को।
जी। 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 जी जी जी। जी।
लोकगीत हुआ, भक्ति गीत हुआ, निर्गुण और इस सभी संगीतमय से हम परिपूर्ण गाने के लिए जानता हूँ।
जी। जी बिल्कुल। रेडियो और टेलीविज़न के जरिए इन्होंने संगीत को सीखा और उसका रियाज किया और आज ये शख्स बेहतरीन Gayak बन गए हैं, बेहतरीन लोक Gayak लायक Gayak बन गए हैं Ang pardesh के।
दिनेश जी, देखिए, सरकार जो है करोड़ों की बजट तैयार करती है लोक संस्कृति के उजागर के लिए, उसके उत्थान के लिए, और आप जैसे कलाकारों को का भी इनमें मदद लेना चाहिए सरकार को। क्या सरकार की तरफ से आपको कोई मदद मिली? आप जो समाज में इस तरह की जागरूकता फैला रहे हैं, सरकार ने आपको कोई मदद किया क्या?
सरकार ने मुझे कोई मदद नहीं किया।
जी।
मैं 2005 में जब Aakashbani भागलपुर गए, बहुत लोगों ने कहा कि आपका वहाँ सेक्स हो जाएगा, यानी आपका सेट हो जाएगा Lokgeet.
जी। जी। जी जी।
जब हम वहाँ गए तो वहाँ से फार्म लिए, फार्म भरे।
हम्म। हम्म।
उसके बाद पाँच छः महीने के बाद वहाँ हमको कॉल किया कि आइए आपका स्वर परीक्षा होगा।
जी। जी।
वहाँ गए, वहाँ जाने के बाद मैं स्वर परीक्षा दिया और स्वर परीक्षा देने के बाद वहाँ का जो इंचार्ज सब विभाग का था, तो उन लोगों ने कहा कि देखिए आपको कॉल करके आमंत्रित किया जाएगा।
जी जी।
इतने कहा, मैं वहाँ से वापस घर चल दिए।
जी।
तो पाँच छः महीने के बाद वहाँ गए और फिर वहाँ अपना मैं एडमिशन स्वर परीक्षा दिए।
जी। जी जी।
वहाँ उन्होंने बहुत तरह से हमको प्रश्न किया कि आप बिसहरी गीत जानते हैं? तो हम कहे हाँ।
जी, आपकी परीक्षाएं ली गई।
हाँ, परीक्षा ली गई।
तो उसके बाद क्या हुआ दिनेश जी, बताएंगे आप?
उसके बाद मैं जितना गाए तो वो सब रंग के पूछा कि आप दहेज प्रथा जानते हैं?
जी। हाँ।
तो कहा मैं, यानी जितना वो पूछते गए स्टाफ वहाँ का इंचार्ज, हम उसका जवाब देते गए।
जी। हम्म, जी।
कहा कि आप हिरनी बिरनी का गीत जानते हैं? कहाँ सर जानते हैं कि किसी, तो गाइए दो लाइन, तो हम गाकर उसको सुना देते थे। उसका बाद कहा कोई मनाउन गीत जानते हैं देवी? कहाँ मनाउन गीत भी जानते हैं कि यानी हर तरह से उसने हमको पूछा।
यानी कि हर त... जी। तो उसके बाद क्या हुआ दिनेश जी, क्या आपको बुलाया गया वहां पर?
हाँ हाँ, उसके बाद हम वहाँ जाकर स्वर परीक्षा दिए।
जी, उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद हमरा की कहै छै नहीं सेलेक्ट हुआ।
अच्छा।
वहाँ बाद में पता चला कि वहाँ कुछ पैसा लेता है तब होता।
हाँ।
और लोगों से कलाकार से पूछा कम, कम से कम वहाँ तीन हज़ार रुपया खर्चा कीजिए तब आपका होगा।
हम्म।
इसे हम लोग नहीं दे सके।
देखिए, तीन हजार आपके पास है तभी एक कलाकार बन सकते हैं आप, या आपको मंच मिल सकता है। शर्म आती है ना इस देश की व्यवस्था पर। संविधान क्या कहता है? सबको बराबर हक देंगे, लेकिन एक कलाकार को बस इसलिए उठाकर Aakashbani से बाहर फेंक दिया क्योंकि इनके पास तीन हजार रुपये नहीं थे। शर्म आनी चाहिए ऐसी सिस्टम को, और आपको भी जागरूक होना पड़ेगा। इस तरह ऐसे कलाकारों को हक नहीं मिलेगा। दिनेश जी, हमने सुना है कि आप जितने भी गाने तैयार करते हैं वो सामाजिक मुद्दे से जुड़े होते हैं, चाहे वो पर्यावरण हो, चाहे वो दहेज प्रथा हो, सामाजिक मुद्दे से जल संरक्षण हो, तालाब संरक्षण, लेकिन सामाजिक मुद्दा ही क्यों, हमारे दर्शक को बताएंगे?
देखिए, उसमें <clears throat> सबसे हम लोगों को रुचि जो है ये समाज के प्रति गाने का है और उसमें हम फ़िल्म में भाग नहीं ले सकते हैं, लेकिन गा सकते हैं फ़िल्म।
जी। जी।
और इस
लेकिन जाग, जागरूकता फैलाना समाज में आपका ये काम, मेन उद्देश्य यही है कि आप संगीत Lokgeet के जरिए आप लोग, हाँ, माध्यम से आप जागरूकता फैलाएं, ये है आपका उद्देश्य।
माध्यम से। हाँ, तो तो ये देश के प्रति देखिए लोगों ने पेड़ पौधे को जो अभी काट रहा है, उससे अभी क्या हानि हो रहा है, तो बहुत से लोग इस पर विचार नहीं करता है।
जी जी जी। हम्म। हम्म।
इससे बढ़ते कि क्या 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 बीमारी होता है गाछ वृक्ष काटने से, उन लोगों को पता नहीं है।
जी। जी।
तो ये दो लाइन पैराग्राफ का इस पर हम गा रहे हैं पर्यावरण का।
जी, गाइए गाइए, दर्शकों को सुनाइए जी।
पर्यावरण के रोकै खातिर, पर्यावरण के रोकै खातिर मानो हमरो बात हो, हर बच्चे के नाम से भैया जरूर लगाबो गाछ हो, हर बच्चे के नाम से भैया जरूर लगाबो गाछ हो। पर्यावरण के रोकै खातिर, पर्यावरण के रोकै खातिर मानो हमरो बात हो, हर बच्चे के नाम से भैया जरूर लगाबो गाछ हो, हर बच्चे के नाम से भैया जरूर लगाबो गाछ हो। गाछ लगाए के देखो भैया चारों ओर हरियाली हो, गाछ लगाए के देखो भैया चारों ओर हरियाली हो, जलावन कभी न खाली होता न होता कभी खाली हो, फलिए रसदार मिलता जलावन न होता खाली हो।
क्या बात है।
एकरा पर सब ध्यान दो, एकरा पर ये सब ध्यान दो, तबे उपजता चास हो, हर बच्चे के नाम से भैया जरूर लगाबो गाछ हो।
बहुत ही बेहतरीन दिनेश जी।
हर बच्चे के नाम से भैया जरूर लगाबो गाछ हो।
जी जी, बहुत ही बेहतरीन दिनेश जी। देखिए आप क्या करते हैं ना, पचासी वाले मंजिल पर बैठ के यो यो हनी सिंह सुनते हैं ना, वहां पर पेड़ काटे जाते हैं तब वो बिल्डिंग बनती है। आप ऐसे कलाकारों से मिलिए ना जो जमीन से जुड़े हुए हैं, जो जमीन पर काम करते हैं, जो सामाजिक उत्थान के लिए काम करते हैं और इनकी गायकी भी समाज के लिए होता है। लेकिन सरकार क्या करता है, ऐसे कलाकारों का हम साफ तौर से कहते हैं कि सरकार ऐसे कलाकारों का कत्ल करती है, गला घोटती है।
उन्हें चाहिए कि इस तरह के कलाकार को बेहतरीन मंच दे और समाज को जागरूक करने में इनका मदद ले। आप सरकार से अंतिम में क्या मांगना चाहेंगे दिनेश जी? क्या आप मांग करेंगे सरकार से, बताइए।
सरकार से तो मेरी मांग यही है कि हम लोगों का किसी तरह से अगर संगीत विभाग में किसी तरह से सेलेक्ट हो जाए, ताकि कुछ जीवन में कुछ मुझे हाँ माध्यम हाँ माध्यम से मिले और समाज में और कुछ जागरूकता फैलाएँ, यही मेरी मांग है।
जी। जी। हाँ। जी जी। और जागरूकता फैला सकें, बड़ा माध्यम मिल जाएगा आपको। जी। जी, इनकी मांग साफ है कि इन्हें एक बेहतरीन मंच दिया जाए ताकि इनकी आवाज़ गांव और कस्बे तक पहुंचे। हर लोग को, लोगों को ये जागरूक करना चाहते हैं। इनके पास माध्यम की कमी है। यदि यदि इन्हें Aakashbani का स्टेज मिल जाए, दूरदर्शन मिल जाए, तमाम जो साधन है, सोशल मीडिया का एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिल जाए, तो ये बेहतरीन कर सकते हैं और समाज को जागरूक करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं। ऐप एडिटिंग और सॉफ्टवेयर की दुनिया से निकलकर जरा आप ऐसे कलाकारों से भी मिला कीजिए, दिमाग खुश हो जाएगा, ब्रेन जो है ना, ब्रेन में जो है उत्सुकता पैदा होगी, कुछ सीखेंगे आप, है ना। आप देखते रहिए NOOK POST डॉट कॉम। यदि आप हमें यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज लाइक कीजिए। नमस्कार।